हेलो गाइस, ये है YG Law और आज हम पढ़ेंगे Adoption Under Hindu Law। तो HINDU LAW के अंदर adoption का क्या सीन है, बच्चे को गोद लेने का मतलब क्या सीन है, कौन गोद ले सकता है, कौन गोद में दे सकता है, कौन बच्चा गोद लेने लायक होता है, क्या क्वालिफिकेशन है वगैरह वगैरह, हम सब कुछ पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Adoption Under Hindu Law की बात करते हैं तो Hindu Adoption और मेंटेनेंस एक्ट मेन लेजिस्लेशन है। इसमें मेंटेनेंस हमने इस Hindu Adoption और मेंटेनेंस एक्ट का मेंटेनेंस वाला पार्ट हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, कवर कर चुके हैं। हम करेंगे adoption कवर। इस एक्ट के चैप्टर 2 में adoption की बात हुई है, चैप्टर 3 में मेंटेनेंस की बात हुई है। तो चैप्टर 2 में सेक्शन 5 से लेकर 17 आते हैं जो adoption की बात करते हैं। इस सेक्शन की मुझे इस चैप्टर की एक बहुत अच्छी बात ये लगी है कि आपने कभी अगर मेरे पुराने वीडियोस देखे होंगे तो आपने देखा होगा कि मैं बेयर एक्ट की काफ़ी बुराई करता हूँ कि वो ढंग से ऑर्गेनाइज नहीं है, लॉ स्टूडेंट्स का काम आसान, लॉयर्स का काम आसान हो जाता अगर थोड़ी सी और ऑर्गेनाइज्ड होती तो। हल्की सी मेहनत लगती है ऑर्गेनाइजिंग में, तो थोड़ी सी कर लो मेहनत। तो ये जो लेजिस्लेशन है इसमें वो मेहनत की गई है, काफ़ी ऑर्गेनाइज लेजिस्लेशन है, काफ़ी अच्छा, मतलब पढ़ के ऐसा कोई इरिटेशन नहीं होता, ऐसा ऐसा नहीं दिया है कि 5 के बाद डायरेक्ट फिफ्टींथ है रेलेवेंट और उसके बाद सिक्स्थ पे आओ, उसके बाद ट्वेल्थ पे आओ, मतलब एक ऑर्गेनाइज्ड वे में है। बस ये जो सिक्स्थ और इलेवेंथ ये दोनों साथ में होने चाहिए थे, बाकी इसके अलावा काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड है। तो मैं तो काफ़ी खुश हूँ इस एक्ट से। तो अपन ये एकदम लाइन वाइज पढ़ेंगे, सेक्शन 5 से चालू करेंगे, 17 तक जाएंगे, सब पढ़ेंगे। तो अब सेक्शन फाइव, सेक्शन 5 तो बेसिकली बात करता है adoption to be regulated by this chapter. इसमें इतना ही है कि भाई इस चैप्टर में जो आगे के सेक्शन है उनसे adoption रेगुलेट होएगा। अब सेक्शन 6 की अगर बात करें तो सेक्शन 6 बात करता है requisites of a valid adoption. कौन कौन सी कंडीशन है जो फुलफिल करनी पड़ेंगी एक adoption को वैलिड adoption होने के लिए। चार कंडीशंस हैं। सबसे पहली कंडीशन तो जो पार्टी अडॉप्ट कर रही है उसकी कैपेसिटी होनी चाहिए अडॉप्ट करने की। दूसरा, जो पार्टी adoption के लिए अपना बच्चा दे रही है उसकी कैपेसिटी होनी चाहिए बच्चा देने की। उसके बाद जो अडॉप्ट हो रहा है वो एलिजिबल होना चाहिए अडॉप्ट होने के लिए। और ये जो एक्ट में हामा, मतलब हिंदू Adoption और मेंटेनेंस एक्ट, इसको हामा बोलूँगा मैं, बार बार पूरा नहीं बोलूँगा, तो ये हामा के अंदर सारी जो कंडीशंस हैं ये फुलफिल होनी चाहिए। अगर ये चारों कंडीशन फुलफिल हो जाएंगी प्लस सेक्शन 11 में, ठीक है, इसलिए मैंने बोला आपको सेक्शन 11 इसके साथ होना चाहिए, आगे पढ़ेंगे। प्लस सेक्शन 11 में जो कंडीशंस है वो भी अगर फुलफिल हो रही हैं तो वो एक वैलिड adoption होगा, ठीक है। तो ये हो गया अपना सेक्शन 6। नेक्स्ट बात आती है सेक्शन 7 की और सेक्शन 8 की। सेक्शन 7 बात करता है capacity of a male Hindu to take in adoption और सेक्शन 8 बात करता है capacity of a female Hindu to take in adoption. अब इन दोनों सेक्शंस में मान लो अगर आप मेल हिंदू और आप शादीशुदा हो तो आपको वाइफ की कंसेंट चाहिए, और अगर आप फीमेल हिंदू और आप शादीशुदा हो तो आपको हस्बैंड की कंसेंट चाहिए adoption करने के लिए। प्लस दोनों ही सिचुएशन में आप माइनर नहीं होने चाहिए, प्लस आप अनसाउंड माइंड के नहीं होने चाहिए, ठीक है। अगर ये सब फुलफिल हो रहा है तो आप अडॉप्ट कर सकते हो।
पर्सनल लॉज अमेंडमेंट एक्ट 2010 से पहले फीमेल हिंदू को बहुत कम राइट्स थे अडॉप्ट करने के, लेकिन पर्सनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट के बाद इन दोनों को एट पार लिया गया है, मतलब इन दोनों को इक्वल राइट्स ऑलमोस्ट दे दिए गए हैं adoption से रिलेटेड। एक और इसमें बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है सेक्शन 7 के अंदर, वो ये है कि सेक्शन 7 में लिखा है कि अगर एक हिंदू मेल की मल्टीपल वाइफ्स होंगी, ठीक है, अगर किसी की मल्टीपल वाइफ्स होंगी तो उसको अपनी सारी वाइफ से परमिशन लेनी पड़ेगी adoption की। अब आप बोलोगे कि हिंदुज़म में तो पॉलीगैमी अलाउड ही नहीं है, मल्टीपल वाइफ्स आप रख ही नहीं सकते, बाईगैमी इलीगल है, दो वाइफ भी नहीं रख सकते, मल्टीपल तो दूर की बात है, ठीक है, 3 4 5 तो आगे की बात है, दो भी नहीं रख सकते आप। तो ये प्रोविजन का क्या सेंस बनता है? ये प्रोविजन का सेंस ये बनता है कि देखो आप HAMA 1956 में आया, हिंदू मैरिज एक्ट आया 1955 के अंदर, ठीक है ना, ये मैं हमेशा 9 गलत लिख देता हूँ। हिंदू मैरिज एक्ट आया 1955 के अंदर, हिंदू मैरिज एक्ट ने बाईगैमी करी इलीगल, लेकिन 1955 से पहले जो शादियां हुई हैं, किसी की मल्टीपल वाइफ्स भी हुई होंगी, तो वो शादियां तो लीगल ही रहेंगी ना, रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट तो नहीं था। तो अगर किसी की शादी 1955 से पहले हुई है और वो उसकी 2-3 बीवियां हैं और वो अडॉप्ट कर रहा है हामा 1956 के अंडर में, तो उसको अपनी मल्टीपल वाइफ से परमिशन लेनी पड़ेगी। लेकिन अब ये जो प्रोविज़न है, मतलब ये मल्टीपल वाइफ्स वाली जो बात है, ये रिडंडेंट हो चुकी है, क्योंकि 1955 से पहले जिसकी शादियां हुई है, ठीक है, तो 1955 से अभी तक ही 65 साल हो गए हैं, ठीक है, 2020 चल रहा है, तो 65 साल जिसकी शादी को हो गए हैं वो या तो अब इस दुनिया में नहीं है, या उसका adoption का मूड तो नहीं होगा 90 या 100 की एज के ऊपर। तो वैसे भी अब इतना एप्लीकेशन इसका नहीं है, लेकिन बस ये लिखा था सेक्शन में, आप पढ़ के कंफ्यूज नहीं हो जाओ, इसलिए मैंने आपको बता दिया। मैंने आपको बताया था कि मेल हिंदू हो या फीमेल हिंदू हो, अपने हस्बैंड या वाइफ जिसकी भी बात कर रहे हैं उससे कंसेंट लेनी पड़ेगी। अब वो जो कंसेंट है ना वो मैंडेटरी है, ठीक है, adoption में, और कंसेंट राइटिंग में होनी चाहिए या तो, या पॉजिटिव अफर्मेटिव एक्ट होनी चाहिए। पॉजिटिव अफर्मेटिव एक्ट मतलब उसने ऐसे हाँ बोला है एकदम से, या मतलब ऐसा नहीं कि वो चुप है तो उसकी हाँ है, ऐसा नहीं कर सकते आप। अगर मान लो adoption पति ने किया और adoption सेरेमनी में सिर्फ वाइफ खड़ी है, तो ये बस उसका खड़ा होना उसकी कंसेंट नहीं माना जाएगा। एक पॉजिटिव अफर्मेटिव एक्ट होना चाहिए, राइटिंग में कंसेंट होनी चाहिए। ये बात कही गई है घिसालाल वर्सेस दापूबाई केस में, ठीक है, कि कंसेंट या तो पॉजिटिव अफर्मेटिव एक्ट में होगी या राइटिंग में होगी। वहाँ पे सिर्फ adoption सेरेमनी में प्रेजेंट होना इज नॉट कंसेंट, ठीक है। तो ये केस है घीसालाल वर्सेस दापूबाई। सबसे बड़ी बात है कि ऑर्डर में दिया हुआ है person adopting has the capacity, तो ये कैपेसिटी अडॉप्टिंग जो कर रहा है उसकी जो कैपेसिटी की बात हुई है वो 7 8 में डिस्कस हो गई। अब उसके बाद बात आती है जो adoption के लिए दे रहा है बच्चा उसकी कैपेसिटी और अडॉप्ट होने की कैपेसिटी। तो ये दोनों नेक्स्ट दो सेक्शन, सेक्शन 9 और सेक्शन 10 में बात हो रही है। सेक्शन 9 बता रहा है person capable of giving an adoption, जो अपना बच्चा adoption में दे सकते हैं। कौन कौन दे सकते हैं? फादर या मदर दे सकते हैं अपना बच्चा adoption के लिए। अब फादर दे रहा है तो मदर की कंसेंट चाहिए, मदर दे रही है तो फादर की कंसेंट चाहिए, मतलब दोनों मिलजुल के दे सकते हैं अपना बच्चा adoption के लिए। अब मान लो वो अनसाउंड माइंड के हैं या फिर कुछ ऐसा कुछ रीज़न है जिससे नहीं दे पा रहे, इनकेपेबल कर दिया कोर्ट ने, है ना, उनके पास पावर नहीं है, तो गार्जियन दे सकते हैं। मान लो माँ बाप मर भी गए तो गार्जियन adoption के लिए दे सकता है, लेकिन गार्जियन तभी दे सकता है अगर परमिशन होगी कोर्ट की तो ही। और गार्जियन खुद को भी दे सकता है बच्चा adoption के लिए। जैसे मान लो माँ बाप हैं किसी के, उसके माँ बाप मर गए, अब मान लो मैं लीगल गार्जियन हूँ उनका, तो मैं अपने आप को ही adoption के लिए बच्चा दे दूंगा, तो मैं एक तरह से उसका बाप हो जाऊंगा बच्चे का, समझ गए? मतलब मैंने खुद ने ही अडॉप्ट कर लिया, तो गार्जियन खुद को भी दे सकता है with permission of court. Section 10 बात करता है कौन अडॉप्ट हो सकता है। अडॉप्ट होने के लिए सारी कंडीशंस होनी चाहिए। सबसे पहली बात, वो हिंदू होना चाहिए, या लड़की लड़का जो भी हिंदू होना चाहिए। दूसरी चीज़, वो ऑलरेडी अडॉप्टेड नहीं होना चाहिए, ठीक है, मतलब पहली बार ही अडॉप्ट हो रहा होना चाहिए। तीसरी चीज़ कि वो शादीशुदा नहीं होना चाहिए, और चौथी चीज़ कि वो 15 साल से छोटा होना चाहिए बच्चा। अब इसमें देखो जो थर्ड और फोर्थ, ये दोनों जो चीज़ें हैं ना, ये एक्सेप्शनल केसेस में अलाउड हैं। मान लो कोई कस्टम, मान लो कोई है कास्ट वास्ट, उसका कोई कस्टम या फिर कोई यूसेज अगर अलाउ करती है 15 साल से बड़े बच्चे को भी अडॉप्ट होने का या फिर शादीशुदा बच्चे को अडॉप्ट होने का, तो अलाउड होएगा, ठीक है। तो ये चार कंडीशंस हैं, लेकिन जो कंडीशन थर्ड और फोर्थ है उनका एक्सेप्शन है, कस्टम या यूसेज में है तो वो कंडीशन भले ही वेव ऑफ कर देंगे, नहीं भी होगी तो भी चलेगा अगर कस्टम या यूसेज में है तो। तो ये हो गया सेक्शन 9 और 10। 10 के बाद अगला सेक्शन है section 11, other conditions for a valid adoption. अब मतलब जो सिक्स्थ में कंडीशन दी है उसके अलावा भी थोड़ी सी और कंडीशन है, वो भी फॉलो थ्रू करनी है। अब मान लो आप लड़का अडॉप्ट कर रहे हो, ठीक है, आप पेरेंट हो, आप लड़का अडॉप्ट कर रहे हो, तो आपका कोई बेटा नहीं होना चाहिए ऑलरेडी, या आपके बेटे का बेटा नहीं होना चाहिए मतलब पोता नहीं होना चाहिए, या आपके बेटे का बेटे का बेटा नहीं होना चाहिए मतलब परपोता नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आपके ये तीनों में से कोई भी रिलेशन का इंसान है घर में, बेटा, पोता, परपोता, तो आप लड़का अडॉप्ट नहीं कर सकते। ऐसे ही अगर आप लड़की अडॉप्ट कर रहे हो तो आपकी कोई बेटी नहीं होनी चाहिए और आपके बेटे की कोई बेटी नहीं होनी चाहिए, यानी कि पोती नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आप अगर अपोजिट सेक्स का बच्चा अडॉप्ट कर रहे हो तो आप में और उस बच्चे में 21 साल का डिफरेंस होना चाहिए। मान लो आप एक फीमेल हो और आप एक लड़का अडॉप्ट कर रहे हो तो वो लड़का आपसे 21 साल छोटा होना चाहिए, ठीक है, बेसिकली। अब एक सिंगल फादर, मतलब सिंगल फादर तो क्या बोल रहा हूँ मैं, सिंगल मेल, अगर एक सिंगल मेल है तो वो फीमेल अडॉप्ट कर ही नहीं सकता। कारा गाइडलाइंस में अपन आगे पढ़ेंगे तो उधर तो अप्लाई होगा ही नहीं, लेकिन फीमेल एक लड़का अडॉप्ट कर सकती है अभी भी सिंगल, तो उसके लिए ये वाला अप्लाई होगा, 21 साल का डिफरेंस होना चाहिए। उसके बाद एक बच्चा दो बार अडॉप्ट नहीं हो सकता, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पहले पर्सन ए ने अडॉप्ट कर लिया और फिर बी ने भी अडॉप्ट कर लिया, अब इन दोनों ने अडॉप्ट कर रखा है, ऐसा नहीं है, ठीक है। या तो मैरिड कपल अडॉप्ट कर सकता है, सिंगल आदमी अडॉप्ट कर सकता है, सिंगल औरत अडॉप्ट कर सकती है, दो सिंगल आदमी साथ में मिलकर एक बच्चा अडॉप्ट नहीं कर सकते आज भी। थोड़ा रिग्रेसिव रूल है, करने देना चाहिए अगर कोई होमोसेक्सुअल्स कर रहे हैं तो, क्योंकि अब तो होमोसेक्सुअलिटी भी लीगल कर दी, लेकिन अभी तो नहीं कर सकता, शायद फ्यूचर में कुछ आ जाए चेंज तो कर पावे। उसके बाद ये एकदम बेसिक सी बात है कि जो चाइल्ड अडॉप्ट हो रहा है, ठीक है, उसको उसकी फैमिली एक्चुअली देनी चाहिए अडॉप्ट करने के लिए, मतलब उनकी खुद की इच्छा से वो सब, मतलब बेसिकली ऐसे फोर्सेबल नहीं होना चाहिए और वो सब नहीं होना चाहिए। The child to be adopted must be actually given and taken in adoption, और जो ले रहे हैं वो खुद से लेने चाहिए, ठीक है। और मान लो उसकी कोई फैमिली नहीं है, कोई ऐसी फैमिली नहीं है जो उसको adoption के लिए दे सके, तो जहाँ पे वो ब्रॉटअप हुआ है ना, वहाँ पे वो फैमिली या ऑर्गेनाइजेशन जो भी है वो उसको adoption के लिए देंगे। उसके बाद एक बात आती है दत्ता होमम की। अब मेरे को पता नहीं मैं इसको सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ, क्या बोलते हैं इसको, दत्ता होमम, दत्ता होमाम, जो भी है, लेकिन स्पेलिंग सही है। दत्ता होमम एक रिचुअल होता है, घी वी कुछ चढ़ाते हैं, अडॉप्ट करते हैं आप बच्चा, गोद लेते हो बच्चा, तो ये एक सेरेमनी हिंदूज में करते होंगे। तो कोर्ट ने बोला कि अगर ये सेरेमनी नहीं भी हुई है ना, तो भी ऐसा नहीं है कि वो adoption इनवैलिड हो जाएगा या इलीगल हो जाएगा। ये सेरेमनी मैंडेटरी नहीं है, करते हैं लोग, नहीं करते लोग, लेकिन उसका adoption की लीगैलिटी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये सेक्शन 11 हो गया। अब गाइज मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ याद करने की, बहुत अच्छी। मैं आपको बता रहा था ना, काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड है ये एक्ट, मतलब ये जो बैर एक्ट है काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड है, Hindu adoption maintenance act. Section 6 में हमने पढ़ा था requisites of a valid adoption. इसके बाद जो पहली कंडीशन थी, person adopting has the capacity. Capacity की बात करी है अगले दो सेक्शन में, 7 और 8 में। ये मेल की कैपेसिटी, ये फीमेल की कैपेसिटी। उसके बाद जो सेकंड पॉइंट था, person giving in adoption has the capacity, ये बात हुई है सेक्शन 9 के अंदर। उसके बाद person adopted is capable of being taken in adoption, ये बात हुई है सेक्शन 10 के अंदर। और फिर उसके बाद in compliance with other condition, ये अदर कंडीशन हमने अभी भी पढ़ी सेक्शन 11 के अंडर। तो ये काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड है। सिक्स्थ की जो आप चार कंडीशन याद करोगे उसी में पहली में दो सेक्शन, फिर तीसरा, चौथा, पांचवा, सिक्स से लेके 11 तक आपको याद हो जाना चाहिए एकदम। आपको ट्रिक बता दी है, पीछे जाके वापस पढ़ लो, ढंग से याद कर लो, सेक्शन पूछ लेते हैं और एक बार याद हो गया तो क्या दिक्कत है, एक ही तो सेक्शन याद करना है बेसिकली, एक ही सेक्शन के अंदर बाकी सारे ऑर्गेनाइज्ड हैं एकदम ढंग से, तो एक सेक्शन 6 याद कर लो, आपको 11 तक याद हो जाएंगे। उसके बाद हम आते हैं सेक्शन नंबर 12 पे, effect of adoption. Effect of adoption मतलब adoption से क्या होगा, लीगल इफेक्ट्स क्या क्या आएंगे, राइट्स और ड्यूटीज़ कुछ क्रिएट होती है ना, वो क्या क्रिएट होंगी। सबसे पहली चीज़ तो पुरानी फैमिली है, ठीक है, ऐसा मानो कि ये एक्स है, ठीक है, इसको फैमिली ए ने दे दिया adoption के लिए फैमिली बी को, ठीक है, मतलब एक फैमिली थी उसने बच्चा दे दिया और फैमिली बी ने अडॉप्ट कर लिया। तो ये जो एक्स है इसके फैमिली ए के साथ जितने भी टाइज थे ना, जितने भी रिश्ते थे, वो सब खत्म है और इसके नए टाइज बन जाएंगे फैमिली बी के साथ। अब मान लो फैमिली बी में जेड, फैमिली बी में जेड और सी, ठीक है, ये दो हैं, ये हस्बैंड है वाइफ है, इन दोनों ने मिलके अडॉप्ट किया है एक्स को, ठीक है, तो ये इसके माँ बाप हो गए। तो जेड का जो भाई है उसका चाचा हो गया, सी का जो भाई है उसका मामा हो गया, इनका पहले से कोई बच्चा है तो उसका भाई या बहन हो गया। तो नए रिश्ते बन जाएंगे फैमिली में, और पुरानी में जितने भी रिश्ते थे वो सब टूट जाएंगे, ठीक है, वो अब नॉन एग्जिस्टेंट हो जाएंगे। लेकिन एक बात ध्यान रखना कि पुरानी फैमिली में रिश्ते टूटेंगे, लेकिन वो रिश्ते टूटने के बाद भी अडॉप्टिव चाइल्ड जो ये एक्स है वो अपनी फैमिली ए में ऐसे किसी इंसान से शादी नहीं कर सकता जिससे वो पहले शादी नहीं कर सकता था। जैसे मैरिज में जब मैरिज पढ़ा रहा था मैं, तब मैंने आपको बताया था ना, एक सपिंडा रिलेशनशिप होती है सेम पिंड के, ठीक है, और एक प्रोहिबिटेड डिग्री की रिलेशनशिप होती है, ठीक है। तो ये दोनों रिलेशनशिप में आप शादी नहीं कर सकते हो। अब मान लो एक्स है, इसकी फैमिली ए में कोई बहन थी पहले, सगी बहन, ठीक है, अब वो उसकी बहन तो नहीं रही क्योंकि नई फैमिली में नए रिश्ते बन गए, लेकिन अभी भी वो उस बहन से शादी नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि अबसर्ड है ना, आप खुद सोचो, उसकी है तो बायोलॉजिकली तो बहन ही है ना, तो ये सपिंडा और प्रोहिबिटेड डिग्री का जो बेसिस है वो बायोलॉजिकल है। तो आप जब लीगली नई फैमिली में चले जाते हो तो बायोलॉजिकल टाइज थोड़ी ना तोड़ सकते हो, तो शादी करना अभी भी अलाउड नहीं है जिनसे आप पहले नहीं कर सकते थे, ठीक है। ये एक चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ हो गई कि मान लो फैमिली ए ने एक्स को कुछ प्रॉपर्टी दी थी, कुछ प्रॉपर्टी एक्स के नाम में वेस्ट करी थी, ठीक है, तो वो प्रॉपर्टी अभी भी एक्स के पास रहेगी, वो प्रॉपर्टी फैमिली बी में आने के बाद भी एक्स की ही प्रॉपर्टी रहेगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि उसने जब फैमिली ए से अटैचमेंट तोड़े तो वो अपना प्रॉपर्टी भी वहाँ अटैचमेंट में छोड़ के आएगा, ऐसा नहीं है। उसके बाद मान लो फैमिली बी में जेड और सी, जैसे मैंने बताया, ये बाप है माँ है, इनने अडॉप्ट किया, इनका पहले से कोई एक लड़की थी, लड़की थी इनकी आ, कौन सा लेटर दें इसको, जी थी, ठीक है, जी इनकी लड़की थी एक, और उस जी को इन्होंने पार्टीशन कर दिया था, एक्स को अडॉप्ट करने से पहले ही जी को प्रॉपर्टी दे दी थी कुछ, ठीक है। तो अब एक्स आएगा तो इसका इस फैमिली में भी प्रॉपर्टी का हक होगा, माँ बाप की प्रॉपर्टी में हक होगा, सब होगा। लेकिन ये जो पहले से वेस्टेड होगी ना, जिनके पास प्रॉपर्टी है, जी के पास एक्स के आने से पहले से इसके अंदर वेस्टेड थी, जी के अंदर। The adopted child shall not divest any person of any estate which vested in him or her before the adoption, ठीक है। जो पहले से वेस्टेड होगी जी के अंदर प्रॉपर्टी, वो एक्स उसमें कोई चेंज नहीं ला सकता। मान लो एक्स अडॉप्ट कर लिया, अब एक्स भी इनके फैमिली का मेंबर हो गया, अब अगर जेड और सी कोई प्रॉपर्टी पार्टीशन कुछ करते हैं तो एक्स को हिस्सा मिलेगा, लेकिन पुरानी प्रॉपर्टी जो पहले से डाइवर्स हो रखी जी के अंदर, वो उसमें कुछ चेंज नहीं आएगा। ऐसा नहीं कि जी का फिफ्टी परसेंट एक्स ले जाएगा, समझ गए। adoption से पहले अगर कोई प्रॉपर्टी किसी के अंदर वेस्टेड है तो उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है, बेसिकली। उसके बाद Khajan Singh versus Union of India का एक केस था। इस केस में क्या हुआ था कि जैसे मान लो एक्स है, इसको फैमिली बी ने अडॉप्ट किया, फैमिली बी थी एस सी एस टी या कुछ ऐसे, मतलब जिनको रिजर्वेशन मिलता है, ओबीसी होगी जो भी होगी, ठीक है। इस केस में एस सी एस टी थी, तो इनको रिजर्वेशन मिल रहा था, तो एक्स ने भी रिजर्वेशन क्लेम किया गवर्नमेंट जॉब में।
तो इसकी डिनाई कर दी गई रिक्वेस्ट, क्योंकि इसको बोला कि तुम by birth S C S T नहीं हो और by birth S C S T होना चाहिए। तो कोर्ट ने बोला कि जो अडॉप्टेड चाइल्ड है वो कास्ट भी अक्वायर करता है अपने अडॉप्टिव पेरेंट की, और वो कास्ट ऐसे ही ट्रीट की जाएगी जैसे वो उसकी कास्ट बाय बर्थ हो, ठीक है। तो इसको रिजर्वेशन मिलेगा, समझ गए। Khajan Singh versus Union of India. Section 13 बात करता है right of adoptive parents to dispose of their properties. अब ये सब बात ठीक है कि इसको एक्स आया नई फैमिली में तो इसका हक है प्रॉपर्टी में, वो सब है, लेकिन ऐसा नहीं है कि पेरेंट्स अपनी प्रॉपर्टी डिस्पोज ऑफ नहीं कर सकते, वो पहले के जैसे डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं। उनको किसी को मान लो गिफ्ट देना है, ठीक है, इंटरव्यूअल बाय गिफ्ट या बाय विल वो किसी और को दे के जाते हैं, तो वो अभी भी कर सकते हैं, ठीक है। adoption से ऐसा नहीं है कि उनकी खुद की प्रॉपर्टी से उनका हक छिन जाएगा। तो ये वाला ऑप्शन अभी पेरेंट्स के पास है सेक्शन 13 में। नेक्स्ट है section 14, determination of adoptive mother in certain cases. अब इसमें आप मानो एक वाइफ है हिंदू मेल की, ठीक है, हिंदू मेल अडॉप्ट करता है, ठीक है। तो पहले जो 1956 का था उसमें हिंदू मेल को कुछ ज़्यादा ही पावर थी, है ना। तो हिंदू मेल अडॉप्ट करता है तो अडॉप्टिव मदर उसकी वाइफ होगी, ठीक है। लेकिन मैंने आपको बताया था कि पहले ज़्यादा ज़्यादा शादियाँ भी होती थी, ठीक है, किसी की 4 बीवियाँ भी होती थी, किसी की 3 बीवियाँ भी होती थी। अब मान लो उसने अपनी वाइफ से कंसेंट भी ले ली, सब ले लिया, ठीक है। तो अगर उसकी एक से ज़्यादा वाइफ है तो उसको सबकी कंसेंट लेनी पड़ेगी। और अगर मान लो उसकी 3 वाइफ हैं, जो उसमें सबसे सीनियर मोस्ट वाइफ है ना, वो उस बच्चे की अडॉप्टिव मदर मानी जाएगी और बाकी सारी की सारी उसकी स्टेप मदर मानी जाएंगी। मान लो ये पर्सन ए है, इसकी वाइफ 1, वाइफ 2, वाइफ 3, 3 वाइफ हैं, इनमें से वाइफ 1 सीनियर मोस्ट वाइफ है और ए ने बच्चा अडॉप्ट करा, ठीक है, एक्स को अडॉप्ट करा, तो ये डब्ल्यू वन जो वाइफ 1 है ना सीनियर मोस्ट, ये इसकी मदर होगी और वाइफ 2 और वाइफ 3 ये इसकी स्टेप मदर होंगी, ठीक है। ये सेक्शन 14 बोल रहा है। इसके बाद मान लो अगर कोई ऐसा आदमी है जिसकी वाइफ मर गई है, विडोवर, अब मेरे को पता नहीं इसमें Hindi में क्या टर्म होता है, कुछ अजीब सा टर्म होता है, ठीक है। मान लो कोई विडोवर है जिसकी वाइफ मर गई, उसने बच्चा अडॉप्ट करा है, या कोई बैचलर है जिसने सिंगल आदमी है उसने बच्चा अडॉप्ट करा है, तो मान लो बाद में किसी औरत से शादी करता है तो वो उस बच्चे की स्टेप मदर होगी, मदर नहीं होगी, स्टेप मदर होगी। उसके बाद अगर मान लो ऐसे ही कोई अगर विधवा औरत शादी करती है या कोई बैचलरेट लड़की शादी करती है जो शादी है ही नहीं, करी नहीं कभी, सिंगल है, और बाद में वो किसी आदमी से शादी करती है तो वो उसका स्टेप फादर होगा, सेम वे। अब इसमें एक केस था सवन राम वर्सेस कालावटी। इसमें क्या इशू उठा था? इसमें इशू ये उठा था कि मान लो हस्बैंड वाइफ है, ठीक है, हस्बैंड वाइफ है, इसमें हस्बैंड की हो गई डेथ, हस्बैंड की डेथ के बाद वाइफ ने अडॉप्ट करा एक बच्चा, ठीक है, ये बच्चा इसने जैसे अडॉप्ट करा उसके बाद वाइफ की भी 2 हफ्ते बाद डेथ हो गई। उसके बाद ये बच्चे ने क्लेम करी इनकी प्रॉपर्टी में हिस्सा, तो इसकी फैमिली ने, जो मतलब ये हस्बैंड वाइफ की फैमिली थी, इन्होंने मना कर दिया कि नहीं नहीं ये तो मतलब हस्बैंड की थी प्रॉपर्टी तो और अडॉप्ट वाइफ ने किया था, तो प्रॉपर्टी कैसे मिल सकती है हस्बैंड की, क्योंकि इसने हस्बैंड की प्रॉपर्टी क्लेम की थी। तो ये क्वेश्चन उठा कि अगर मान लो ये हस्बैंड मर गया और वाइफ ने अडॉप्ट किया तो हस्बैंड भी इसका फादर होगा क्या, मरने के बाद फादर बन सकता है क्या वो? इस केस में ऐसा कन्फ्यूजन उठा।
तो इस केस में ये डिसाइड हुआ कि जब, जैसे कि अपन ने डिसाइड किया था कि जब एस अडॉप्ट होता है, ठीक है, इफेक्ट ऑफ adoption में अपन ने सेक्शन 12 में देखा था, सेक्शन 12 में थे इफेक्ट ऑफ adoption में क्या था, आप अपनी पुरानी फैमिली से सारे टाई तोड़ देते हो और अपनी अपनी नई फैमिली से नए टाइज बना लेते हो। तो जब वाइफ ने अडॉप्ट किया तो इसके वाइफ के जो जितने रिश्तेदार थे ना, पूरा का पूरा फैमिली का कुनबा, उन सब के साथ एस के रिश्ते बने ना, तो हस्बैंड के साथ भी बने। तो अगर ये इसका बेटा है तो इसके हस्बैंड का भी बेटा हुआ, वाइफ का भाई इसका मामा हुआ, हस्बैंड का भाई इसका चाचा हुआ, वो सारे रिश्ते भी बनेंगे। तो ये प्रॉपर्टी ऑब्वियसली क्लेम कर सकता है अपने बाप की। तो ये सवन राम वर्सेस कालावती में डिसाइड हुआ कि जब टाइज बनते हैं तो पूरी फैमिली के साथ बनते हैं जब बच्चा लीगली अडॉप्ट होता है तो, ठीक है। इसके बाद तीन सेक्शन है, वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। सेक्शन 15 में बात की वैलिड adoption कभी कैंसिल नहीं होगा। ऑब्वियसली ऐसा नहीं है कि आपने बच्चा अडॉप्ट कर लिया और रिफंड पॉलिसी आप मांग रहे हो कि भाई हम वापस दे रहे हैं, हमको नहीं चाहिए, ऐसा नहीं होता, ठीक है। दूसरी चीज़ presumption as to registered document related to adoption. मान लो कोई डॉक्यूमेंट प्रूफ करने के लिए कोई कोर्ट में देता है तो जब तक कोई काउंटर प्रूफ नहीं आता उसका, सामने से वो डिस्प्रूव नहीं होते, उनको मतलब प्रूव्ड माना जाएगा, उसको अलग से प्रूव करने की जरूरत नहीं है adoption को। अगर डॉक्यूमेंट्स दे रहे हो तो adoption माना जाएगा, प्रिज्यूम किया जाएगा adoption हुआ है। उसके बाद section 17 prohibition of certain payments. Certain payment मतलब ये चाइल्ड ट्रैफिकिंग रोकने के लिए हुआ है। अब adoption के नाम पे क्या बच्चे बेच देता मान लो कोई, ठीक है, होता ही है कि मान लो ऐसे बच्चे सप्लाई कर रहे हैं या फिर वो प्रोस्टिट्यूशन के लिए दे रहे हैं लड़कियां adoption के नाम पे, तो वो सब हटाने के लिए पेमेंट्स का सिस्टम हटा दिया कि आपकी कोई सी भी एजेंसी है, कुछ भी है, मान लो आपका खुद का बच्चा भी है, खुद की बेटी हो किसी की, तो वो किसी को बेच देवे कि भाई 2 लाख में ले जाओ, तुम लीगली अडॉप्ट कर लो, तुम्हारी हो गई बच्ची, ऐसे नहीं कर सकते आप। आप पेमेंट नहीं ले सकते हो adoption के लिए दे रहे हो या ले रहे हो तो आप पेमेंट का कोई सिस्टम नहीं है। और अगर आपने पेमेंट करने की ट्राई करी तो आपको 6 महीने तक की सज़ा या फाइन या दोनों मिल सकता है। तो गाइज़ ये हो गया हमारा Hindu adoption and maintenance act में adoption का पूरा पार्ट कंप्लीट, एकदम थॉरो, सारे सेक्शन मैंने लाइन वाइज आपको पढ़ा दिया। अगर आपको ये अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब कर दिया करो, लाइक मार दिया करो, थोड़ा और दिल अच्छा हो रहा हो तुम्हारा तो कमेंट कर दिया करो, और family law के वीडियो देखो यार तुम, बाकी इतने शानदार वीडियो बना रखे हैं मैंने, तुम्हारा कोर्स ऐसे कराऊंगा, ऐसे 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 चुटकी बजा के। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।